दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में
दोस्तों, आज से नए साल की शुरुआत होने जा रही है। आप सभी को Bihari Media की ओर से नए साल की हार्दिक शुभकामनाएँ।
हम आशा करते हैं कि आपके नए साल बहुत ही बेहतरीन तरीके से पार हो और आप अपने लक्ष्य की प्राप्ति करें। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आप बिहार के किस ज़िले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ़ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक ज़रूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में ओमिक्रॉन की दस्तक, लेकिन अब तक जांच की सुविधा नहीं। सीएम नीतीश ने बुलाई अधिकारियों की बैठक। जी हां, कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन ने बिहार में दस्तक दे दी है। पटना में ओमिक्रॉन का पहला मरीज मिला है। हालांकि अभी तक राज्य में ओमिक्रॉन का पता लगाने के लिए आवश्यक जांच की सुविधा नहीं है। अभी इसके लिए सैंपल को दिल्ली भेजा जा रहा है। अब सीएम नीतीश कुमार ने शुक्रवार शाम अधिकारियों की बैठक बुलाई थी। सीएम नीतीश कुमार ने कहा कि राज्य में ओमिक्रॉन संक्रमण की शुरुआत हो गई है। उन्होंने लोगों से सावधान रहने और कोविड नियमों का पालन करने की अपील की है। नीतीश ने कहा, अभी बिहार में ओमिक्रॉन जांच की सुविधा नहीं है, रिपोर्ट दिल्ली से आती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पटना के 26 वर्षीय एक युवक के कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रॉन से संक्रमित होने की पुष्टि हुई है, जिसने हाल ही में दिल्ली की यात्रा की थी। यह बिहार में ओमिक्रॉन का पहला मामला है। अगली बड़ी खबर, बिहार में कोरोना नियमों के उल्लंघन पर होगी कार्रवाई, होटलों पर रहेगी पुलिस की पैनी नजर, नए साल पर हुड़दंग पड़ेगा भारी। जी हां, कोरोना गाइडलाइन का उल्लंघन करना भारी पड़ सकता है। शहर के प्रमुख स्थलों पर पुलिस की पैनी नजर रहेगी। यदि कोई नियम का उल्लंघन व हुड़दंग करते हुए पकड़ा गया तो पुलिस उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करेगी। इसके लिए एसएसपी उपेंद्र शर्मा की ओर से सभी थानेदारों को अपने अपने इलाकों में विशेष चौकसी बरतने को कहा गया है। साथ ही प्रमुख जगहों पर पुलिस की तैनाती भी कर दी गई है। पुलिस अधिकारियों को भी दौरा करके सुरक्षा व्यवस्था व कोरोना गाइडलाइन के अनुपालन का जायजा लेने को कहा गया है। दरअसल कोरोना के बढ़ते खतरे को देखते हुए सरकार की ओर से नए साल पर जू पार्कों के जश्न मनाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। होटलों में बिना अनुमति का आयोजन नहीं होगा। इसका अनुपालन सुनिश्चित कराने के लिए पुलिस की तैनाती की गई है। एसएसपी के मुताबिक शुक्रवार के दोपहर के बाद ही जू और पार्कों के पास पुलिस की तैनाती कर दी गई है। अगली बड़ी खबर, नए साल पर चलेगा कोरोना टीकाकरण का विशेष अभियान, शुरू होगी जीनोम सीक्वेंसिंग, फ्रंटलाइन वर्कर्स को लगेगी बूस्टर डोज। जी नए साल में बिहार में कोरोना टीकाकरण का नया अभियान चलेगा। इसके तहत जनवरी में एक करोड़ बारह लाख टीके दिए जाएंगे। इस अभियान में 15 से 18 वर्ष के किशोरों को दिया जाने वाला कोरोना टीका और 60 वर्ष या उससे अधिक उम्र के बुजुर्गों, हेल्थ वर्कर एवं फ्रंटलाइन वर्कर को दिए जाने वाला बूस्टर डोज भी शामिल है। तीन जनवरी को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के हाथों 15 से 18 वर्ष के किशोरों के टीकाकरण अभियान की शुरुआत होगी। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने गुरुवार को जूम ऐप के माध्यम से प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह जानकारी दी है। अगली बड़ी खबर, पटना में मिला ओमिक्रॉन संक्रमित। पटना में 101 और गया में 48 नए केस आए। मुजफ्फरपुर में तीन रेल कर्मी पॉजिटिव। जी हाँ, बिहार में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का पहला मरीज गुरुवार को मिला है। वह इंग्लैंड से आए भाई से मिलने के लिए दिल्ली गया था, जो संक्रमित है और दिल्ली में क्वारंटाइन है। संक्रमित 26 वर्षीय युवक किदवईपुरी के आईएएस कॉलोनी स्थित घर में होम आइसोलेशन में है। इसका सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए दिल्ली स्थित एनसीडी लैब भेजा गया था। साथ ही आपको बता दें कि बिहार में पिछले 24 घंटे में पटना में 101, गया में 48 और मुंगेर में 9 नए केस आए हैं। सहरसा में भी कोरोना ने दस्तक दे दी है, एक केस वहां भी मिला है। मुजफ्फरपुर में तीन रेलकर्मी के साथ 20 नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। वहीं आरटीपीसीआर और ओमिक्रॉन जांच के लिए सैंपल लिया गया है। गर्भवती समेत दो महिला भी शामिल है। बड़ी खबर, बिहार में कोरोना की स्पीड 15 जनवरी तक रोज 3000 केस मिलेंगे। जी हाँ, बिहार में कोरोना डेढ़ गुना की रफ्तार से बढ़ रहा है। डेल्टा और डेल्टा प्लस के साथ अब ओमिक्रॉन वेरिएंट की दहशत हो गई है। बिहार देश का तेईसवां राज्य बन गया है जहां कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का मामला मिला है। कोरोना के संक्रमण की रफ्तार रही रही तो इस बार मार्च से पहले ही संक्रमण पीक पर होगा। एक्सपर्ट का कहना है कि कोरोना संक्रमण की रफ्तार रही रही तो एक दिन में 15 जनवरी तक ही संक्रमण का नया मामला 3000 के पार होगा। बिहार में संक्रमण की रफ्तार रोकने के लिए हर स्तर पर तैयारी की जा रही है। बिहार सरकार ने कोरोना की दूसरी लहर से अधिक संसाधन की व्यवस्था संक्रमण के पीक के लिए कर ली है। अगली बड़ी खबर, ओमिक्रॉन के दस्तक के बीच बिहार में कोरोना टीकाकरण 10 करोड़ के पार। 16 जनवरी से राज्य में शुरू हुआ था वैक्सीनेशन। जी हाँ, बिहार में कोरोना टीकाकरण वर्ष के अंतिम दिन 10 करोड़ के पार हो गया। राज्य में 16 जनवरी को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के हाथों कोरोना टीकाकरण अभियान की शुरुआत की गई थी। वर्ष के अंतिम दिन शुक्रवार को राज्य में शाम छह बजे तक दस करोड़ उनतीस हजार छह सौ छब्बीस कोरोना टीके की खुराक दी जा। इनमें टीके की पहली खुराक पाँच करोड़ अठहत्तर लाख पाँच हजार दो सौ छब्बीस और दूसरी खुराक चार करोड़ बाईस लाख चौबीस हजार तीन सौ साठ शामिल है। अगली बड़ी खबर, बिहार में स्कूल कॉलेज बंद करने पर बोले सीएम, स्थिति इतनी खराब नहीं। नीतीश ने कहा जल्द पटना में होगी ओमिक्रॉन की जांच, सजग रहने की जरूरत। जी हाँ, बिहार में ओमिक्रॉन के आए मामले पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि अभी यहाँ जांच नहीं हो रही है, यहाँ जांच की व्यवस्था की जा रही है। वहीं कोरोना के बढ़ते प्रभाव को लेकर स्कूल कॉलेज पर मुख्यमंत्री ने कहा, अभी हम लोग असेसमेंट करेंगे, इतनी खराब स्थिति नहीं है। हमारे यहाँ सारे चीज़ों पर आकलन करने के लिए यह बैठक कर रहे हैं। हम लोग मीटिंग करेंगे, यह तय करेंगे कि आगे क्या करना होगा, आगे किस तरह से काम किया जाए। सीएम नीतीश कुमार गुरुवार को पूर्व विधायक नवीन किशोर सिन्हा की पुण्यतिथि पर पहुँचे थे, तभी उन्होंने ये बात कही थी। अगली बड़ी खबर, बिहार के तीन लाख संतावन हजार शिक्षकों का वेतन पंद्रह फीसदी बढ़ा। तीन से सात जनवरी अपना संशोधित वेतन देख सकेंगे। दस जनवरी से डाउनलोड होगी सैलरी स्लिप। जी शिक्षा विभाग ने पंचायत और नगर निकायों के लगभग तीन लाख संतावन हजार शिक्षकों के पंद्रह फीसदी वेतन वृद्धि का आदेश जारी किया है। विभाग के विशेष सचिव मनोज कुमार ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को शिक्षकों के पंद्रह फीसदी वेतन वृद्धि का निर्देश दिया है। जनवरी 2021 से नया वेतनमान लागू होगा। तीन से सात जनवरी के बीच शिक्षक अपना संशोधित वेतन देख सकेंगे। बड़ी खबर, बिहार में कोरोना पीड़ितों को घर बैठे मिलेगी दवा, बिहार डाक विभाग करेगा पहल। जी हाँ, बढ़ते हुए कोरोना को देखते हुए राज्य सरकार ने डाक विभाग के साथ एक विशेष पहल कर रहा है। बिहार में डाक विभाग द्वारा अब कोरोना पीड़ितों के घर तक फ्री में दवा पहुंचाया जाएगा। इसको लेकर डाक विभाग और राज्य सरकार के स्वास्थ्य विभाग के नोडल एजेंसी के बीच कई बार बैठक हो चुकी है। बातचीत की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। बड़ी खबर, बिहार में आज से पड़ेगी कड़ाके की ठंड, इन जिलों में अधिक दिखेगा असर, चार डिग्री तक गिरेगा तापमान। जी हाँ, बिहार में नौ वर्ष पर कड़ाके की ठंड होगी। मौसम का मिजाज बदल रहा है। प्रदेश में दक्षिणी पूर्वी हवा बंद होकर पछुआ हवा चलने लगी है। इससे न्यूनतम तापमान में दो से चार डिग्री की गिरावट आएगी। इसके साथ ही प्रदेश के कुछ स्थानों पर मध्यम व घने स्तर का कोहरा छाने की संभावना है। एक या दो स्थानों पर बूंदाबांदी का पूर्वानुमान है। आपको बता दें कि जिन जिलों में ज्यादा ठंड बढ़ने की संभावना है उसमें पटना, गया, मुजफ्फरपुर, औरंगाबाद, पूर्णिया, मोतिहारी शामिल है। बड़ी खबर, अब तेज गाड़ी चलाने वालों पर चलेगी रडार गन, दो से पाँच हजार तक होगा जुर्माना, इन जगहों पर विशेष चौकी। जी हाँ, पटना के फ्लाईओवर पर हो रही लगातार सड़क दुर्घटनाओं के बाद ट्रैफिक पुलिस एक्टिव मोड में आ गई है। प्रभारी ट्रैफिक एसपी अबरीम राहुल ने बताया कि अब तेज वाहन चलाने वालों पर रडार गन चलेगी और नियम तोड़ने वालों से दो से पाँच हजार रुपये तक का जुर्माना भी वसूला जाएगा। इसके लिए तीन फ्लाईओवर को चिन्हित किया गया है, जिसमें अटल पथ, बेली रोड फ्लाईओवर और आर ब्लॉक जीपीओ फ्लाईओवर शामिल है। फिलहाल ट्रैफिक पुलिस के पास दो रडार गन है। बड़ी खबर, आईजीएमएस में बदली जांच की व्यवस्था, आरटीपीसीआर निगेटिव रिपोर्ट बिना नहीं होगा इलाज। जी हाँ, आईजीएमएस में मरीजों को भर्ती कराने के आरटीपीसीआर निगेटिव रिपोर्ट अनिवार्य कर दी गई है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराने के बाद मरीज अस्पताल में जांच कराने आ सकेंगे। कोरोना वायरस संक्रमण की बढ़ती संख्या को देखते हुए यह निर्णय लिया गया है।
अगली बड़ी खबर, ट्रेन में सो रहे यात्री जग जाए, आपका स्टेशन आ गया है। रेलवे ने शुरू की डेस्टिनेशन अलर्ट सेवा, ऐसे उठाए लाभ। जी हाँ, अगर आप रात में ट्रेन में सफर कर रहे हैं और बीच में आपका स्टेशन आने वाला है तो टेंशन बढ़ती रहती है, क्या पता सोए रह जाए और जिस स्टेशन पर उतरना है वहां से ट्रेन आगे निकल जाए। कई यात्री तो रात भर जागे ही रह जाते हैं ताकि अपना गंतव्य स्टेशन पर उतर पाए, लेकिन अब ट्रेन में बेफिक्र होकर सोइए, आपका स्टेशन आएगा तो रेलवे आपको जगह देगी। रेलवे ने यात्रियों के लिए wake up call destination alert सेवा शुरू कर दी है। रेलवे ने अपने यात्रियों के लिए wake up call destination alert सुविधा शुरू कर दी है। रात में ट्रेन से यात्रा कर रहे तो इस सर्विस को एक्टिव कर दे, फिर यात्री का स्टेशन आने से ठीक पहले अलार्म बजने लगेगा। यह अलार्म आपके फोन में बजेगा, जब तक आप फोन रिसीव नहीं करेंगे तब तक आपका फोन बजता रहेगा। रेलवे की नई सेवा का लाभ उठाने के लिए यात्रियों को 139 पर कॉल कर wake up call destination alert सुविधा एक्टिवेट कराना होगा, जिसके बाद अपना पीएनआर नंबर डालने के बाद आपका यह एक्टिवेट हो जाएगा। बड़ी खबर, अब मुजफ्फरपुर से टाटा रांची गोरखपुर के लिए सरकारी बस नए साल में शुरू होगा परिचालन। आप तक निजी बस से करते थे सफर। जी हाँ, उत्तर बिहार के यात्रियों के लिए खुशखबरी है। नए साल में अब टाटा रांची और गोरखपुर के लिए सरकारी बस की सेवाएं ले सकते हैं। मुजफ्फरपुर से झारखंड के टाटा, रांची और उत्तर प्रदेश के गोरखपुर के लिए बसों का परिचालन होगा। इसके लिए परिवहन विभाग ने परमिट जारी कर दिया है। अब उत्तर प्रदेश और झारखंड सरकार से काउंटर साइन होने के बाद इसका परिचालन शुरू किया जाएगा, साथ ही किराया भी तय किया जाएगा। और अंत की बड़ी खबर, बिहार के नए मुख्य सचिव आमिर सुबहानी ने पदभार ग्रहण किया, बताई प्राथमिकताएं। जी हाँ, बिहार के नए मुख्य सचिव आमिर सुबहानी ने शुक्रवार को पदभार ग्रहण किया। मुख्य सचिव ने पदभार लेने के बाद मीडिया से कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राज्य सरकार के जो काम है, उनके जो लक्ष्य है, उन सभी को तेज गति से पूरा कराना, उन्हें आगे बढ़ाना ही मेरी प्राथमिकताएं होगी। आज के लिए आपका सवाल बताए कि बिहार में बढ़ते हुए कोरोना के मामले को देखते हुए स्कूल कॉलेज को बंद करना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।